अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं Arzoo Ansari आज की इस नए वीडियो में आप लोगों को haddiyon ke dard और हड्डियों की किसी भी प्रॉब्लम के लिए बेहतरीन दुआ बताऊंगी जिससे आप बच सकते हैं। हम जानते हैं कि जब लोग बूढ़े हो जाते हैं तो उनकी haddiyon mein dard की वजह से उनके नमाज़ पढ़ने, बैठने या देर तक खड़े रहने में मुश्किल हो जाती है। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनकी haddiyon mein तेज़ दर्द बग़ैर किसी वजह से होता है या किसी वजह से होता है, जैसे गठिया। लेकिन वाकई कुरान में हमारी सभी समस्याओं का जवाब है। अल्लाह ने कुरान में हर एक बात की वजाहत की है। इसी कुरान से आज हम हड्डियों की प्रॉब्लम का हल बताएंगे, क्योंकि हमारे पास हड्डियों की समस्या के लिए एक ख़ास दुआ है। जैसा कि आप जानते हैं, मैं अपने चैनल Deeni Jankari पर नए नए वीडियोस अपलोड करते रहती हूँ। तो आप लोगों से गुजारिश करती हूँ, चैनल पर नए हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ये दुआ किसने पढ़ी थी अभी मैं आप लोगों को बताऊंगी। ये दुआ पैगंबर हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने पढ़ी थी, जिसका ज़िक्र सूरह मरियम में किया गया है, क्योंकि हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम बुढ़ापे में पहुंच गए थे और उनकी हड्डियां कमज़ोर होने लगी थी। तब उन्होंने अल्लाह की मदद लेने के लिए इस दुआ को पढ़ी और दुआ ये है: क़ाल रब्बा इन्नी वहनल अज़्मु मिन्नी वस्तअल रअसु शैबन वलम अकुन बिदुआइका रब्बा शकिया। और इसका तर्जुमा ये है कि ऐ हमारे परवरदिगार, ऐ मेरे अल्लाह, मेरी हड्डियां कमज़ोर हो गई हैं, सर के बाल सफ़ेद हो गए हैं और ऐ मेरे परवरदिगार, आपसे दरख्वास्त करके मैं कभी भी महरूम नहीं रहा। इस दुआ को किसी भी वक्त आप पढ़ सकते हैं, लेकिन बेहतर है कि नमाज के बाद पढ़ लें। इसे पूरे मन से, पूरे दिल से पढ़ें, अल्लाह ताला से दुआ करें। ये दुआ आपकी हड्डियों के लिए राहत का सबब बने। उम्मीद करती हूँ इस वीडियो से कुछ न कुछ इल्म हासिल ज़रूर हुआ होगा। तो मिलती हूँ अगली वीडियो में। अस्सलामुअलैकुम।